Hello friends, good morning, welcome to one day exam target. आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel one day exam target पर। आज है ग्यारह september और देखेंगे इंपॉर्टेंट current affair के क्वेश्चन। तो आज के इंपॉर्टेंट current affair के क्वेश्चन का कलेक्शन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन हम आपके लिए लेकर के आते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, सारे current affair हम यहाँ पर नहीं कवर करते हैं। जो इंपॉर्टेंट होता है आपके एग्जाम के लिए, यानी कि जिसके आने के हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं, उसे हम कवर करते हैं। और आप सभी को बता दें, आपकी दोपहर तीन बजे क्लास चलती है जिसमें हम जी एस कवर कर रहे हैं, वो भी एन सी ई आर टी से। तो उस क्लास को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट और डिटेल में एक्सप्लेनेशन के साथ सारे क्वेश्चन कवर कराए जाते हैं। इवन क्वेश्चन के साथ साथ एक क्वेश्चन के साथ आपके बहुत सारे क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं और बहुत ही माइन्यूट ऑब्जर्वेशन के साथ वो क्वेश्चन लिया जाता है। तो तीन बजे की क्लास जरूर ज्वाइन कीजिएगा और सुबह छः बजे आपकी current affair की क्लास चलती है। क्लास को स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तो जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं, एक बार जल्दी से करेंगे फटाफट से वीडियो को लाइक और लिंक को करेंगे दोस्तों में शेयर, और आ जाएंगे फुल कॉन्सेंट्रेशन के साथ क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में ऑस्कर विजेता निर्देशक जिरी मेंजल का निधन हुआ, ये कहाँ के रहने वाले थे? ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता है, प्राग। तो ऑस्कर विजेता चेक फिल्म निर्देशक जिरी मेंजल का निधन हो गया। इनका पूरा नाम अगर इंग्लिश में आप देखेंगे जिरी मेंजल, जिरी मेंजल का निधन हो गया। और इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म तेईस फरवरी तेईस फरवरी nineteen thirty eight twenty third February nineteen thirty eight को प्राग चेकोस्लोवाकिया में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? प्राग के चेकोस्लोवाकिया में हुआ था। और सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट इनसे रिलेटेड है, इनकी पहली feature film closely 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 watched trains, ये इनकी पहली, एक मिनट, ट्रेन्स, तो इनकी जो पहली फीचर फिल्म थी क्लोजली वॉच्ड ट्रेन्स, इन्होंने इसके लिए नाइनटीन सिक्सटी एट में सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा की फिल्म के लिए अकादमी पुरस्कार ऑस्कर जीता था। ठीक है, क्लोजली वॉच्ड ट्रेन्स इनकी पहली फीचर फीचर फिल्म थी और ये ऑस्कर विजेता। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? प्राग में हुआ था। और इनकी जो पहली फिल्म थी क्लोजली वॉच्ड ट्रेन्स, इन इसको नाइनटीन सिक्सटी एट में सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा की फिल्म के लिए अकादमी पुरस्कार ऑस्कर पुरस्कार मिल चुका है। क्लियर हो गया? बस अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। हाल ही में किसने हाइपरसोनिक मिसाइलों के स्क्रैमजेट तकनीक का सफल परीक्षण किया?
ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, D R D O. Option B सही हो जाता है, डी आर डी ओ ने। डी आर डी ओ के द्वारा hypersonic technology demonstrator vehicle H S T D V इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया, जो मानव ध्वनि की गति की तुलना में छह गुना अधिक क्षमता वाला मानव रहित स्क्रैमजेट वाहन है। और इसका परीक्षण कहाँ पर किया गया? ओडिशा के तट के पास व्हीलर द्वीप में doctor A P J Abdul Kalam launch complex से किया गया था। इसके साथ ही भारत अब अमेरिका, रूस और चीन के साथ शामिल हो चुका है, जिसने हाइपरसोनिक प्रौद्योगिकी का विकास और सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। यानी कि भारत भी अमेरिका, रूस और चीन के साथ शामिल हो चुका है इस लिस्ट में। बात आ जाती है यहाँ पर डी आर डी ओ की, तो डी आर डी ओ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। डी आर डी ओ का full form defence research and development organisation, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन इसका फुल फॉर्म है। कभी कभी इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है। तो डी आर डी ओ के अध्यक्ष कौन है? Doctor G Satish Reddy. D R D O का मुख्यालय कहाँ पर है? डी आर डी ओ का मुख्यालय है न्यू दिल्ली में। ठीक है, चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास हेल्पलाइन की शुरुआत की, इसका नाम क्या है? सरकार के द्वारा मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास हेल्पलाइन की शुरुआत की गई, आपको इसका नाम बताना है। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन सी किरण है। तो ये सरकार के द्वारा शुरू किया गया एक स्वा मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास हेल्पलाइन नंबर है और ये शुरू किसके द्वारा किया गया? तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने एक टोल फ्री मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास हेल्पलाइन किरण का शुभारंभ किया है और इस हेल्पलाइन को विशेषकर कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान बढ़ती मानसिक बीमारी की घटनाओं को देखते हुए शुरू किया गया। हेल्पलाइन है अट्ठारह सौ पाँच सौ जीरो जीरो वन नाइन। ये मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों को राहत और मदद उपलब्ध कराएगी ये हेल्पलाइन। ठीक है, और इस हेल्पलाइन के बारे में आपको बता देते हैं, किरण हेल्पलाइन या हेल्पलाइन जैसे कि आप में आत्महत्या जैसी भावना आ रही है, अवसाद से ग्रसित हैं, पैनिक अटैक हो रहा है, कुछ समायोजन आप नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा विकार आपके अंदर है, ठीक है, तनाव है और नशीले पदार्थों के सेवन से संबंधित कुछ मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दे का समाधान, ये सारे काम करने का ये हेल्पलाइन काम करेगी, इस पे समाधान देने की कोशिश करेगी।
ठीक है, और ये पूरा ट्वेंटी फोर सेवन आवर्स पूरा मतलब यानी कि चौबीस सौ घंटे ये पूरी तरीके से उपलब्ध होगी। क्लियर है। और यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट फैक्ट बता देते, केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन है? थावरचंद गहलोत हैं। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में जी ट्वेंटी शिक्षा मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किसने की? ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, सऊदी अरब ने। चाय अच्छा। इस बैठक में किस विषय का ये मतलब ये बैठक किस विषय पर आधारित थी, विषय क्या था इस बैठक का? जी ट्वेंटी शिक्षा मंत्रियों की बैठक का विषय क्या था? विषय है realising opportunities of the twenty first century for all. लिख देते हैं realising opportunities of the twenty first, अब आगे लिखते हैं सेंचुरी फॉर ऑल, ये विषय रहा। और इस बैठक की अध्यक्षता किसने की? अध्यक्ष देश तो सऊदी अरब है, अध्यक्षता भी इसी के द्वारा की जाएगी। तो सऊदी अरब के शिक्षा मंत्री हैं doctor Hamad Al Ashiq. Doctor Hamad Al Ashiq के द्वारा इस बैठक की अध्यक्षता की गई। और यहाँ भारत का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया? तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा किया गया। ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये बैठक तीन क्षेत्रों, संकट के समय में शिक्षा निरंतरता, बाल शिक्षा और शिक्षा का अंतर्राष्ट्रीयकरण, इस पर सदस्य देशों के अनुभवों पर चर्चा और साझा करने के लिए ये आयोजित की गई। तो बैठक का जो फोकस था आपको मैंने बताया किस किस पर था। और बात आ जाती है यहाँ पर जी ट्वेंटी देश की, तो जी ट्वेंटी जो देश हैं वो किससे मिलकर के बने हैं? जी ट्वेंटी पूरे उन्नीस देश और यूरोपीय संघ से मिलकर के बना हुआ एक संगठन है। तो जी ट्वेंटी के उन्नीस सदस्य देशों में कौन कौन है? अर्जेंटीना है, ऑस्ट्रेलिया है, अफ्रीका है, कनाडा है, चीन है, फ्रांस है, जर्मनी है, भारत देश भी है, इंडोनेशिया है, इटली है, जापान है, मैक्सिको है, कोरिया गणराज्य है, रूस है, सऊदी अरब है, दक्षिण अफ्रीका है, टर्की है, ब्रिटेन और अमेरिका शामिल है। जी ट्वेंटी नाइनटीन देश और एक इधर है यूरोपीय संघ।
चलिए यहाँ पर बात आ जाती है सऊदी अरब की। तो सऊदी अरब की राजधानी क्या है आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। और सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? सऊदी रियाल है। ठीक, चलिए सऊदी अरब के बारे में हम आपको डिटेल में बता चुके हैं कई बार। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने क्रिकेटर मैथ्यू हेडन को भारत में व्यापार प्रतिनिधि नियुक्त किया? ऑप्शन सही हो जाता हमारे ए, ऑस्ट्रेलिया ने। तो ऑस्ट्रेलिया सरकार ने भारत के साथ व्यापार संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए पूर्व क्रिकेटर मैथ्यू हेडन और भारतीय मूल की राजनेता लीसा सिंह को लीसा सिंह को व्यापार प्रतिनिधि नियुक्त किया है। चलिए अब यहाँ पर मैथ्यू हेडन के बारे में कुछ जान लीजिए। मैथ्यू हेडन ये पूर्व अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर हैं जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया के लिए एक सौ तीन टेस्ट और एक सौ इकसठ एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले हैं। इन्होंने चालीस अंतर्राष्ट्रीय शतक भी बनाए हैं और इन्हें खेल में उत्कृष्टता के लिए साल दो हज़ार दस में ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया का सदस्य बनाया गया था। ठीक है, चलिए लीसा सिंह के बारे में जानते हैं। लीसा सिंह कौन है? तो ये लीसा सिंह दो हज़ार दस से दो हज़ार उन्नीस तक संघीय सीनेट में तस्मानिया का प्रतिनिधित्व किया और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच मैत्रीपूर्ण संबंधों को बढ़ावा देने में भारतीय विरासत के व्यक्ति के रूप में उनकी सेवा के लिए, यानी कि भारतीय विरासत के व्यक्ति यानी कि भारतीय होने के नाते उनकी सेवा के लिए भारत सरकार से प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार पाने वाली वे राजनेता भी हैं लीसा सिंह। तो दोनों के बारे में आप लोगों जान, आप लोगों ने जान लिया। और बात आ जाती है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की। तो ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री कौन है ये भी जानते चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा क्या है? ऑस्ट्रेलियाई डॉलर है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा है। क्लियर है? तो यहाँ पर इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको जानना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया? विकल्प यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता आठ सितंबर, इंटरनेशनल लिटरेसी डे। प्रत्येक वर्ष आठ सितंबर को विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? ये दिन व्यक्तियों, समुदायों और समाजों के लिए साक्षरता के महत्व और अधिक साक्षर समाजों के लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं उसकी आवश्यकता के बारे में सभी को जागरूक करना, ये उद्देश्य है।
चलिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो बनता है उसे आप नोट करिए। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस दो हज़ार बीस का विषय क्या है? तो विषय नोट करिए, विषय है literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond. लिख देते हैं literacy teaching teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond. ये इस बार का विषय है। तो ये इस बार का विषय है। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस का इतिहास क्या है? तो यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ छियासठ में उन्नीस सौ छियासठ में आठ सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस घोषित किया गया था, ताकि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को व्यक्तियों, समुदायों और समाजों के लिए साक्षरता के महत्व के बारे में जागरूक किया जा सके और अधिक साक्षर समाजों के लिए गहन प्रयास को गति प्रदान की जा सके। तो उन्नीस सौ छियासठ। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? फ्रांस के पेरिस में है। यूनेस्को के प्रमुख कौन है? आंद्रे आजोले। यूनेस्को की स्थापना कब हुई? सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। तो इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट आप जानते रहिए। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन है हाल ही में the state of young child in India report किसने जारी की? विकल्प कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, एम वेंकैया नायडू। तो हमारे उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू, इन्होंने the state of young child in India लिख देते हैं द एक minute the state of young child in India, ये टाइटल रिपोर्ट इन्होंने जारी की। तो ये रिपोर्ट देश में स्वास्थ्य और पोषण पर तैयार की गई है। किस पर तैयार की गई है? इंपॉर्टेंट है, तो स्वास्थ्य और पोषण पर ये रिपोर्ट तैयार की गई है, ध्यान में रखिए। तो रिपोर्ट के अनुसार भारत में, ध्यान से सुनते रहिएगा, भारत में इक्कीस प्रतिशत इक्कीस प्रतिशत में से छः साल से कम उम्र के एक सौ उनसठ मिलियन बच्चे कुपोषित हैं। छत्तीस प्रतिशत का कम वजन का शिकार हैं, छत्तीस प्रतिशत कम वजन के शिकार हैं और अड़तीस प्रतिशत पूर्ण टीकाकरण प्राप्त नहीं कर पाते हैं।
क्लियर है? और यहाँ पर ये जानिए, बाल पोषण, स्वास्थ्य देखभाल, शिक्षा और अन्य सुरक्षा सेवाओं पर किए गए खर्च के विश्लेषण के अनुसार भारत में दो हज़ार अठारह उन्नीस के दौरान प्रति बच्चे एक हज़ार सात सौ तेईस रुपये खर्च किए गए हैं। प्रति बच्चे पर एक हज़ार सात सौ तेईस रुपये खर्च किया गया, जो पूरी योग्य आबादी को कवर करने के लिए अपर्याप्त है, बहुत कम है। इसके अलावा रिपोर्ट में यंग चाइल्ड आउटकम इंडेक्स के आधार पर सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों और सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्यों की सूची भी जारी की गई है। तो इस सूची के अनुसार बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बताने चल रहे हैं। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य कौन से हैं? केरल, गोवा, त्रिपुरा, तमिलनाडु, मिजोरम। ध्यान दीजिएगा। और सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, जहां पर योजनाएं ही योजनाएं चलती हैं। जितना भी आप लोग एकदम फैक्ट आपको बता रहे हैं, जितना भी आप लोग करंट देखते हैं ना, सब में योजनाएं ही योजनाएं मिलती हैं आपको। कहाँ से? सबसे ज़्यादा तो मध्य प्रदेश, एम पी, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, इन सभी में, झारखंड, इन सभी में खूब योजनाएं आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन धरातल पर जो भी है, क्लियर है। अच्छा, एक चीज़ और आपको बता देते हैं यहाँ पर, यंग चाइल्ड आउटकम इंडेक्स में प्राथमिक विद्यालय स्तर पर बालकों की उपस्थिति, शिशु मृत्यु दर, इन सभी संकेतकों की मदद से, मतलब इन सब संकेतक का उपयोग किया गया कि इसमें क्या क्या स्थिति है, इसकी मदद से स्वास्थ्य, पोषण और ज्ञान संबंधी विकास को मापा गया। सूचकांक के आधार पर आठ राज्यों में, इसमें जैसे देखिए असम हुआ, मेघालय, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार ने देश में औसत से नीचे स्कोर किया है, जो इंडेक्स जारी किया गया है यंग चाइल्ड आउटकम इंडेक्स में। इतना जानते रहिए आप, जितना मैंने फैक्ट बताया आपके दिमाग में होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम के लिए। मान लीजिए ये तो मैंने ये ले लिया क्वेश्चन कि इससे रिलेटेड आपको हम डिटेल में बताएंगे, लेकिन इससे रिलेटेड जो अच्छा प्रदर्शन करने वाले और कम प्रदर्शन करने वाले राज्य हैं और जो यंग चाइल्ड आउटकम इंडेक्स है उसमें सूचकांक के आधार पर जो आठ राज्य हैं जिनमें औसत से नीचे स्कोर किया गया, उनके नाम आपको मैंने बताया, जो असम हुआ, मेघालय, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार, आठ कंप्लीट हुआ। क्लियर है। और जो सबसे अधिक मतलब यानी कि सब सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य हैं केरल, गोवा, त्रिपुरा, तमिलनाडु, मिजोरम। सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य हैं बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। तो ये कभी नहीं भूलना, आपके दिमाग में होना चाहिए। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन है, हाल ही में किसने साइबर सुरक्षा जागरूकता अभियान चलाने के लिए सी पी एफ के साथ साझेदारी की? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन डी, व्हाट्सएप ने। तो फेसबुक स्वामित्व वाले व्हाट्सएप ने छात्रों में साइबर सुरक्षा के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए cyber peace foundation C P F cyber peace foundation के साथ साझेदारी की है। इस साझेदारी का लक्ष्य क्या है, उद्देश्य क्या है, मतलब क्या है इस साझेदारी के पीछे का रीज़न? तो इस साझेदारी का लक्ष्य इस वर्ष के अंत तक पैन इंडिया कार्यक्रम के तहत दिल्ली, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र सहित पांच भारतीय राज्यों के लगभग पंद्रह हजार छात्रों तक पहुंच बनाना है। कुछ important fact, C P F cyber peace foundation के संस्थापक और अध्यक्ष Vineet Kumar. Cyber peace foundation की स्थापना कब हुई? दो हज़ार तीन में। साइबर पीस फाउंडेशन का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। ठीक, आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट कर लेते हैं एक बार जल्दी से फटाफट से सुपर फास्ट रिवीजन। क्वेश्चन है, हाल ही में ऑस्कर विजेता निर्देशक जिरी मेंजल का निधन हुआ, ये कहाँ के रहने वाले थे? विकल्प ए सही हो जाता है, प्राग। अगला है, हाल ही में किसने हाइपरसोनिक मिसाइलों के लिए स्क्रैमजेट तकनीक का सफल परीक्षण किया? तो स्क्रैमजेट तकनीक का सफल परीक्षण किया गया डी आर डी ओ के द्वारा। ऑप्शन यहाँ पर बी सही होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास हेल्पलाइन की शुरुआत की, इसका नाम आपको बताना है, तो विकल्प आपका सी सही हो जाता है, किरण है। नेक्स्ट है, हाल ही में जी ट्वेंटी शिक्षा मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किसने की? ऑप्शन डी सही हो जाता है, सऊदी अरब ने। हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हाल ही में किस देश ने क्रिकेटर मैथ्यू हेडन को भारत में व्यापार प्रतिनिधि नियुक्त किया? ऑप्शन ए सही हो जाता है, ऑस्ट्रेलिया ने। अगला क्वेश्चन हमारा, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस ऑप्शन ए सही हो जाता है, आठ सितंबर को। क्वेश्चन है, हाल ही में the state of young child in India report किसने जारी की? The state of young child in India report जारी की गई, ऑप्शन सी सही होता है, एम वेंकैया नायडू के द्वारा। क्वेश्चन है, हाल ही में किसने साइबर सुरक्षा जागरूकता अभियान चलाने के लिए सी पी एफ के साथ साझेदारी की? ऑप्शन डी सही हो जाता है, व्हाट्सएप के साथ, ऑप्शन डी सही होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन यहाँ पर हो जाता है कंप्लीट। एक बार जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को लाइक करेंगे, दोस्तों में लिंक को शेयर करेंगे और चलेंगे हम कल के क्वेश्चन के सुपरफास्ट रिवीजन की तरफ। जो हम लोगों ने कल देखा था उसका हम लोग रिवीजन कर लेते हैं।
कल के क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्ट होते हैं। हाल ही में बजाज एलियांज ने किसको अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया? ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाता है, आयुष्मान खुराना। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में शिक्षक दिवस किस दिन मनाया गया? तो विकल्प ए सही हो जाता है, पाँच सितंबर को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में इंग्लिश प्रो मोबाइल एप्लीकेशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ऑप्शन ए सही हो जाता है, केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में F one Italian Grand Prix दो हज़ार बीस किसने जीता? तो विकल्प यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, पियरे गैल्सी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हाल ही में International Day of Clean Air for Blue Skies किस दिन मनाया गया? विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ए, सात सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशिया और प्रशांत के एफ ए ओ क्षेत्रीय सम्मेलन दो हज़ार बीस का आयोजन हुआ। ये कौन सा सम्मेलन था, यानी कि किस नंबर का सम्मेलन ये आयोजित हुआ? Food and Agriculture Organisation F A O. Option यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन डी, पैंतीसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने एन नाइन्टी फाइव मास्क कीटाणु रहित करने के लिए चक्र डी को we device launch किया? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है I I T Delhi, option B सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, हाल ही में एस I A M के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन सही हो जाता है हमारे यहाँ पर सी, केनिची आयुकावा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने जम्मू एंड कश्मीर प्रशासनिक सेवा अधिकारियों के लिए स्पैरो सिस्टम लॉन्च किया? स्पैरो सिस्टम, ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है डी, ऑप्शन डी मनोज सिन्हा ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एफ ए डी ए ने अपना नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया? विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन सी, विंकेश गुलाटी को। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कल के क्वेश्चन का भी सुपरफास्ट रिवीजन हम लोगों ने कर लिया। चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल आप सभी के लिए, आज का सवाल है, हाल ही में the state of young child in India report किसने जारी की? आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, और सब कुछ आपको डिटेल में बताना है जितना कुछ भी आप लोगों ने यहाँ पर जानकारी इकट्ठा की है इस क्वेश्चन से related. The state of young child in India ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई, इसमें सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन और सबसे खराब प्रदर्शन, इन सभी का पूरा जितना मैंने आपको बताया सब कुछ जितना भी डाटा था वो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। और फ्रेंड्स हमेशा की तरह आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, आपको क्लास कैसी लगी, आपका इंतज़ार रहेगा आपके फीडबैक का। और तीन बजे आप लोग क्लास में ज़रूर आइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। इसी के साथ ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care. Thank you so much, love you all, bye bye and take care. जय हिंद।